अग्राइब बात कर रहे थे पहला आज का वर्ड जो है वो है बीहेवियर बीहेवियर नोटे बीहेवियर बीहेवियर एक नाउन है और इसके जो सिनेनिम है इसमें कंडक्ट अपन बोलते हैं देखिए यदि आप कंड़क्ट बोलते हों तो कंड़क्ट का जो सिनेनिम जो रहता है वो ये रहता है कंड़क्ट और स्किणड सेलेबल मैं दोंग की conduct यदि conduct बोला तो noun बोला अपने ठीक है और noun के अंदर first syllable पर stress रहता है और यदि आपने बोला conduct तो यह verb हो जाती है conduct का mean behavior होता है और उसके बाद में second इसका synonym है demeanor demeanor R नहीं बोलेंगे demeanor second है अपना besieach और besieach bag प्रार्थना करना और entreat entreat implore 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 third की अपने बात करें big यह adjective है और big का जो synonym है enormous not enormous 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 huge mighty large vast immense 5th अपना blend verb है blend का है mix और mingle 5th अपना byes और byes का जो synonym है noun है byes और इसका synonym है prejudice ठीक है दुबारा फिर सुन लेजिएगा behavior behavior नाउन है और इसके जो synonym है conduct conduct और demeanor और पहले भी अपन बात करें conduct बोल दिया तो वह हो जाएगी besie besie के synonym है bag and treat implore implore third है big adjective है enormous humus huge mighty laws worst और फूर्थ है अपना blend mix mingle आपको पता है कि प्रती एक exam के अंदर और चाहे हमारी daily life की daily life के अपन बात करें vocabulary जो है ना वो बड़ा important role play करती है bank sse bank p.o clerk first grade second grade rs ies upse exam सभी के अंदर जो vocabulary जो है ना वो बड़ा important role play करती है और इसको देखो याद नहीं किया जा सकता याद करने का तरीका यह है कि आप इसे बार बार सुने बार बार सुनोगे तो यह words जो है आपके active vocabulary के अंदर चले जाएंगे और आपसे request यह है कि यदि आपको हमारा वीडियो जो हमारी efforts अच्छी लगी हो तो please वीडियो को share जुरूर करें Thanks